C, I, E, T, N, C, E, R, T द्वारा प्रस्तूत है कक्षा 9 के लिए उर्दू की पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग एक आईए अब सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का तेरवा सबक हसरत मोहानी सफ़ नंबर 124 हसरत मोहानी तारुफे शायर हसरत मोहानी 181 एसवी से 1951 एसवी तक सेयत फजलुल हसन हसरत कस्बा मोहान जिला उन्नाव यूपी में पहला हुए उन्होंने अरबी फार्सी घर पर पढ़ी और अंग्रेजी तालीम स्कूल में हासल की अलिगर से बिये का अमतिहान पास करने के बाद उन्होंने एक अदबी महनामा अरदू मौला जारी किया जो अर्सा दरास तक अरदू जबान औ अदब की खिद्मत करता रहा हसरत मजहभी इनसान थे उनका जहन हर किसम के तासुबास से पाक था उनमें कमाल की इखलाकी जरायत थी जो बात दिल में होती वही जबान पर लाते मुनाफकत और तसन्ने से उन्हें दूर का वास्ता ना था खुद्दारी, बेबाकी, उसूल पसंदी, साद्गी और खुलूस उनके नुमाया औसाफ थे हसरत को तालिब इलमी के जमाने से शेरुशारी का शौक था लेकिन वो तहरीक आजादी में भी अमली तोर पर शरीक रहे कौम के बड़े रहनुमाओं में उनका शुमार होता है उनके रिसाले उर्दुए मौला की जमानत जब्द कर ली गई उन्होंने कई बार कैतो बंद की सौबतें बरदाश्ट की लेकिन आजादी कामिल के सिलसले में किसी समझोते के कायल ना थे मुकमल आजादी का नारा सबसे पहले उन्होंने ही बुलंद किया था उर्दु घजल को असर नौ मकबूल बनाने में हजरत मुहानी का बड़ा हाथ है उन्होंने घजल को तहजीब आशिकी की शाइस्ता जबान से आशना किया और दर्दु असर के साथ शीरिनी, दिलकशी और तर्ज अदा में शगफतगी वलताफत पैदा की हसरत मुहानी ने अपनी घजल में इश्किया मजामीन के अलावा कौमी सियासत और कौमी यकजहती पर मबनी मजामीन भी दाखिल किये उन्होंने पुराने शौरा का एक बहुत उम्दा इंतखाब इंतखाब सुखन के नाम से चौदा जिल्दों में शाय किया और इस इंतखाब के जर्ये कई ऐसे शौरा का कलाम महफूज हो गया और दूर दूर तक पहुँचा जो पर्दा गुमनामी में थे हसरत मुहानी ने नवाब असगर अली खान नसीम के शागिर्द मुशी अमीरुल्ला तसलीम की शागिर्दी इख्तियार की सफ़ा नंबर एक सो पच्चीस घजल शायर हसरत मुहानी रोशन जमाल यार से है अन्जुमन तमाम रोशन जमाल यार से है अन्जुमन तमाम दहका हुआ है आतिश गुल से जमन तमाम हैरत गुरूरे उसन से शोखी से अस्तराब दिल ने भी तेरे सीख लिये है चलन तमाम दिल ने भी तेरे सीख लिये है चलन तमाम देखो तो चश्मे यार की जादू निगाहियां, बेहोश एक नजर में हुई अंजुमन तमाम नशो नुमाए सब्सुगुल से बहार में शाताबियों ने खेर लिया है चमन तमाम अच्छा है एहले जोर किये जाएं सक्तियां पहलेगी यू ही शोरिशे हुब वतन तमाम समझे हैं एहले शिर्क को शायद करीब मर्क समझे हैं एहले शिर्क को शायद करीब मर्क मगरिब के यू है जमा ये जागो जगन तमाम शीर निये नसीम है सुजो गुदा जमीर हसरत तेरे सुखन पे है लुद्फे सुखन तमाम हसरत तेरे सुखन पे है लुद्फे सुखन तमाम सफ़ा नंबर 126 मश्क लफजो मानी अंजुमन महफिल चलन तरीका ढंग इस्तराब बेचैनी नशुनुमा फलना फूलना फरोख पाना अहले जोर जुल्म करने वाला शोरिश हंगामा शोर जाग कववा जगन चील सफ़ा नंबर 127 गौर करने की बात हसुरत के कलाम की सबसे बड़ी खुसूसियत साथकी है उनकी जिन्दगी जितनी सخت कुशी में गुजरी उनकी शायरी उसी कदर निशात अंगेज है मक्ते में नसीम से मुराद नवाब असगर अली खान नसीम दहलवी हैं जो के हसरत मोहानी के उस्ताद मुन्शी अमीर उल्ला तसलीम के उस्ताद थे वो जिस तरह नसीम की शीरीनी के काहिल थे उसी तरह मीर के सूजो गुदास के भी मौतरफ थे शीरीनी से मुराद जबान की सफाई और उसका बामुहावरा और सलीस होना है सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक देहका हुआ है आदिशे गुल से चमन तमाम इस मिस्रे में आदिशे गुल से क्या मुराद है? सवाल नमबर दो एहले जोर से शायर का क्या मतलब है? सवाल नमबर तीन घजल के किस शेर में ताल्ला का इजहार किया गया है सवाल नमबर चार शायर के खयाल में वतन से मुहबत का शोर किन वजू से फैल लहा है? सवाल नमबर एक सो अथाईस अमली काम गजल की बुलंद खानी कीजिए पसंदीदा अशायर याद कीजिए गजल के अशायर को खुशखत लिखिए इस घजल के काफियों की निशान देहि कीजिए और उन से मिलते जुलते तीन और काफिये अशायर में मुख्तलिफ जगों पर इजाफत का इस्तिमाल हुआ है ऐसे अलफास तलाश करके लिखिए जिन अशार में हर्फे अतव का इस्तेमाल हुआ है उन शेरों की निशान दे ही कीजिए मक्ते में जिन तीन शोरा के तखलुस आए हैं उनके पूरे नाम लिखिए इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का तेर्वा सबक यहां खत्म होता है इसके बाद सबक 14 आता है प्रस्तुती CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत उनके भारत